नमस्कार दोस्तों, मैं प्रवीण कुमार वर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं अपने YouTube चैनल PD classes में। दोस्तों, आज के इस ऑनलाइन टेस्ट में हम सब करने वाले हैं 25 क्वेश्चन जो आपके आने वाली परीक्षा UPPCL tg2 के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है। दोस्तों, जो भी इस चैनल पे नए हैं कृपया चैनल को SUBSCRIBE कर लें तथा बेल आइकन को ऑन कर लें, जिससे आपको आने वाले वीडियो की अपडेट मिलती रहे। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, डीसी मशीन में आर्मेचर की अक्ष और ब्रुश के संपर्क के केंद्र के माध्यम से गुजरने वाला समतल कहलाता है। ऑप्शन ए है जियोग्राफिकल प्लेन, ऑप्शन बी है मैग्नेटिक प्लेन, ऑप्शन सी है कम्युलेटिंग प्लेन, ऑप्शन डी है जियोमेट्रिक प्लेन। तो इसका सही आंसर है option C commutating plane. Commutating plane DC machine में आर्मेचर की अक्ष और ब्रुश के संपर्क के केंद्र के माध्यम से गुजरने वाला समतल कहलाता है। अगला क्वेश्चन है, डीसी मशीन में फ्रिक्शनल पिच कुंडली का प्रयोग होता है। ऑप्शन ए है कूलिंग को बढ़ाने के लिए, ऑप्शन बी है ताम्र हानि को कम करने के लिए, ऑप्शन सी है उत्पन्न ईएमएफ को बढ़ाने के लिए, ऑप्शन डी है स्पार्किंग को कम करने के लिए। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी स्पार्किंग को कम करने के लिए। डीसी मशीन में फ्रिक्शनल पिच वाइंडिंग का प्रयोग स्पार्किंग को कम करने के लिए किया जाता है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, डीसी फील्ड कॉइल के लिए किस बाइंडिंग तार का प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन ए है सुपर इनेल्ड तांबे के तार, ऑप्शन बी है single silk coupled copper wire, option B है double silk coupled copper wire, option D है PVC coupled copper binding wire. तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए सुपर इनेल्ड तांबे का तार। सुपर इनेल्ड तांबे के तार का प्रयोग डीसी मशीन में फील्ड कॉइल के बाइंडिंग के तार के रूप में किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, कम क्षमता की डीसी मशीन में योक बना होता है। ऑप्शन ए है एल्युमिनियम का, ऑप्शन बी है ढलवा लोहा का, ऑप्शन सी है स्टील का, ऑप्शन डी है कॉपर का। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी ढलवा लोहे का। कम क्षमता की डीसी मशीन में योक जो है ढलवा लोहा का बना होता है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, दिए गए चित्र में डीसी मशीन का क्या नाम है? ऑप्शन ए है DC shunt motor, option B है DC series motor, option C है डीसी अवकलन यौगिक मोटर, ऑप्शन डी है डीसी संचाई यौगिक मोटर। तो इसका सही आंसर है option A DC shunt motor.
अगला क्वेश्चन है, डीसी मशीन के ब्रश बने होते हैं। ऑप्शन ए है कार्बन के, ऑप्शन बी है नर्म कॉपर के, ऑप्शन सी है हार्ड कॉपर के, ऑप्शन डी है लोहा के। तो इसका सही आंसर है option A carbon. DC machine के ब्रश कार्बन के बने होते हैं। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, स्टेटर की संरचना होती है। ऑप्शन ए है आयताकार, ऑप्शन बी है वलयाकार, ऑप्शन सी है वर्गाकार, ऑप्शन डी है त्रिभुजाकार। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी वलयाकार। स्टेटर की संरचना जो है वलयाकार होती है। अगला क्वेश्चन है, डीसी मशीन का कम्यूटेटर किस तरह कार्य करता है? ऑप्शन ए है पूर्ण तरंग रेक्टिफायर की तरह, ऑप्शन बी है अर्ध तरंग रेक्टिफायर की तरह, ऑप्शन सी है नियंत्रित पूर्ण तरंग रेक्टिफायर की तरह, ऑप्शन डी है नियंत्रित अर्ध तरंग रेक्टिफायर की तरह। तो इसका आंसर है ऑप्शन ए पूर्ण तरंग रेक्टिफायर की तरह। डीसी मशीन का कम्यूटेटर पूर्ण तरंग रेक्टिफायर की तरह कार्य करता है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, किसी मशीन की दक्षता अधिक होगी यदि ऑप्शन ए है इनपुट पावर कम हो, ऑप्शन बी है हानियाँ कम हो, ऑप्शन सी है पावर का वास्तविक घटक कम हो, ऑप्शन डी है किलोवाट आवर का उपभोग कम हो। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी हानियाँ कम हो। डीसी मशीन की दक्षता अधिकतम तभी होगी जब उसमें हानियाँ कम होंगी। अगला क्वेश्चन है, डीसी मशीन में आर्मेचर प्रतिक्रिया का प्रभाव निम्न में से कौन सा नहीं है? ऑप्शन ए है मुख्य फील्ड फ्लक्स को दुर्बल बनाता है और इसे निरूपित कर दिया जाता है। ऑप्शन बी है यह कम्यूटेटर पर भारी स्पार्क देता है। ऑप्शन सी है जनरेटर के मामले में यह उत्पन्न विद्युत वाहक बल को दुर्बल बनाता है। ऑप्शन डी है मोटर की स्पीड में वृद्धि करता है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी मोटर की स्पीड में वृद्धि करता है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, डीसी मशीन में लो हानि मुख्य रूप से निम्नलिखित में होती है। ऑप्शन ए है योक में, ऑप्शन बी है कम्यूटेटर में, ऑप्शन सी है मुख्य बॉडी में, ऑप्शन डी है आर्मेचर रोटर में। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी आर्मेचर रोटर में। डीसी मशीन में लो हानि मुख्य रूप से आर्मेचर रोटर में होती है।
अगला क्वेश्चन है, चित्र में ए और बी डीसी मशीन के किस भाग को प्रदर्शित करते हैं? ऑप्शन ए है कम्यूटेटर एवं स्टेटर, ऑप्शन बी है स्टेटर एवं इंटरपोल, ऑप्शन सी है इंटरपोल एवं मुख्य पोल, ऑप्शन डी है मुख्य पोल और कम्यूटेटर। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी इंटरपोल और मुख्य पोल। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, आर्क वेल्डिंग के लिए प्रयुक्त डीसी जनरेटर में होने चाहिए। ऑप्शन ए है वर्धन अभिलक्षण, ऑप्शन बी है लंबकोणीय अभिलक्षण, ऑप्शन सी है ऋजु अभिलक्षण, ऑप्शन डी है ड्रूपिंग अभिलक्षण। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी ड्रूपिंग अभिलक्षण। आर्क वेल्डिंग में प्रयुक्त डीसी जनरेटर में ड्रूपिंग अभिलक्षण होने चाहिए। अगला क्वेश्चन है, ऑटोमोबाइल की बैटरी को चार्ज करने के लिए कौन सा जनरेटर उपयोगी है? ऑप्शन ए है सीरीज जनरेटर, ऑप्शन बी है कंपाउंड जनरेटर, ऑप्शन सी है शंट जनरेटर, ऑप्शन डी है लॉन्ग शंट कंपाउंड जनरेटर। तो इसका सही आंसर है option C shunt generator. Automobile की बैटरी को चार्ज करने के लिए शंट जनरेटर का उपयोग किया जाता है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों, जो भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को ऑन कर लें, जिससे आपको आने वाले वीडियो की अपडेट मिलती रहे। अगला क्वेश्चन है, डीजल जनरेटर सेट में उपयोग होने वाले लुब्रिकेंट तेलों का एस ए ई नंबर क्या प्रदर्शित करता है? ऑप्शन ए है ग्रेड, ऑप्शन बी है सयानता, ऑप्शन सी है फ्लैश पॉइंट, ऑप्शन डी है घनत्व। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी सयानता। डीजल जनरेटर सेट में उपयोग होने वाले लुब्रिकेंट तेलों का एस ए ई नंबर सयानता को प्रदर्शित करता है। अगला क्वेश्चन है, शंट जनरेटर की चुंबकीय अभिलक्षण वक्र किन चीज़ों के बीच संबंध दिखाती है? ऑप्शन ए है यक्स अक्ष पर उत्पन्न वोल्टता, वाई अक्ष पर क्षेत्र धारा, ऑप्शन बी है यक्स अक्ष प्रेरित ईएमएफ और वाई अक्ष पर आर्मेचर धारा, ऑप्शन सी है वाई अक्ष पर प्रेरित ईएमएफ और यक्स अक्ष पर आर्मेचर धारा, ऑप्शन डी है वाई अक्ष पर प्रेरित ईएमएफ और यक्स अक्ष पर धारा। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी वाई अक्ष पर प्रेरित ईएमएफ और यक्स अक्ष पर धारा। डीसी शंट जनरेटर की चुंबकीय अभिलक्षण वक्र वाई अक्ष पर प्रेरित ईएमएफ और यक्स अक्ष पर धारा को दिखाता है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
अगला क्वेश्चन है, डीसी मशीन में किस निम्नलिखित किस्म की बाइंडिंग का उपयोग किया जाता है? ऑप्शन ए है लैप बाइंडिंग, ऑप्शन बी है वेब बाइंडिंग, ऑप्शन सी है ए और बी दोनों, ऑप्शन डी है कॉन्सेंट्रिक बाइंडिंग। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए और बी दोनों। डीसी मशीन में लैप बाइंडिंग तथा वेब बाइंडिंग दोनों किस्म की बाइंडिंग का उपयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, डीसी जनरेटर में कम्यूटेटर का क्या काम है? ऑप्शन ए है चुंबकीय क्षेत्र की शक्ति को बढ़ाना, ऑप्शन बी है एसी को डीसी में परिवर्तित करना, ऑप्शन सी है धारा एकत्रित करना, ऑप्शन डी है चिंगारी कम करना। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, एसी को डीसी में परिवर्तित करना। डीसी जनरेटर में कम्यूटेटर का कार्य एसी को डीसी में परिवर्तित करना है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, लैप बाइंडिंग में समांतर पथों की संख्या होती है। ऑप्शन ए है ए बराबर दो, ऑप्शन बी है ए बराबर पी, ऑप्शन सी है ए बराबर चार, ऑप्शन डी है ए बराबर जेड। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी ए बराबर पी। लैप बाइंडिंग में समांतर पथों की संख्या ए बराबर पी होती है। अगला क्वेश्चन है, किसी डीसी मशीन में यदि पी पोलो की संख्या है, एन आर्मेचर स्पीड आरपीएम में है, तब चुंबकीय व्युत्क्रमों की आवृत्ति होगी। ऑप्शन ए है P N upon sixty, option B है पी एन अपान एक सौ अस्सी, ऑप्शन सी है पी एन अपान एक सौ बीस, ऑप्शन डी है पी एन अपान सौ। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी पी एन अपान एक सौ बीस। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, किसी डीजल जनरेटर सेट में यदि सफ़ेद धुआं दिखाई देता है तो यह क्या सूचित करता है? ऑप्शन ए दहन कक्ष में पानी है, ऑप्शन बी है इंजन को ओवरहाल की आवश्यकता है, ऑप्शन सी है पंप में अधिक तेल है, ऑप्शन डी है दहन सही नहीं है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए दहन कक्ष में पानी है। किसी डीजल जनरेटर सेट में यदि सफ़ेद धुआं दिखाई देता है तो वह सूचित करता है कि दहन कक्ष में पानी है। अगला क्वेश्चन है, आर्मेचर बाइंडिंग किस क्रम में जुड़ी होती है? ऑप्शन ए है समांतर क्रम में, ऑप्शन बी है श्रेणी क्रम में, ऑप्शन सी है श्रेणी या समांतर क्रम में, ऑप्शन डी है निर्धारित नहीं किया जा सकता है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी श्रेणी या समांतर क्रम में। आर्मेचर बाइंडिंग श्रेणी या समांतर क्रम में जुड़ी होती है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, डीसी मशीन की बाइंडिंग पूर्ण पिच बाइंडिंग कहलाती है।
ऑप्शन ए है बाइंडिंग पिच बराबर पोल पिच, ऑप्शन बी है बाइंडिंग पिच बड़ा हो पोल पिच से, ऑप्शन सी है बाइंडिंग पिच छोटा हो पोल पिच से, ऑप्शन डी है इनमें कोई संबंध नहीं होता है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए बाइंडिंग पिच बराबर पोल पिच। डीसी मशीन में बाइंडिंग पूर्ण पिच बाइंडिंग कहलाती है यदि बाइंडिंग पिच बराबर पोल पिच है तो। अगला क्वेश्चन है, थर्मोस्टेट की द्विधातु स्ट्रिप निम्नलिखित में किसकी बनी होती है? ऑप्शन ए है ब्रॉन्ज आयरन, ऑप्शन बी है कॉपर आयरन, ऑप्शन सी है ब्रास कॉपर, ऑप्शन डी है मैग्नीज सिल्वर। तो इसका आंसर है option C bronze copper. Thermostat की द्विधातु स्ट्रिप ब्रांज कॉपर की बनी होती है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, डीसी सर्किट के सभी नियम एसी सर्किट पर भी लागू होते हैं। ऑप्शन ए है प्रतिरोध, ऑप्शन बी है संधारित्र में, ऑप्शन सी है इंडक्टर में, ऑप्शन डी है सभी में। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए प्रतिरोध में। डीसी सर्किट के सभी नियम एसी सर्किट में प्रतिरोध पर लागू होते हैं। दोस्तों, यह वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा तथा एक लाइक कीजिएगा हमारे लिए, जिससे मैं आपके लिए इसी तरह की वीडियो लेके आता रहूं। दोस्तों, जो भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को ऑन कर लें, जिससे आपको आने वाले वीडियो की अपडेट मिलती रहे। तो दोस्तों धन्यवाद।